नमस्कार आदाब दोस्तों, मेरा नाम इंतखाब और आप देख रहे हैं technical gram. दोस्तों, इस video में मैं आपको बताऊंगा आप अपने task bar को vertical position में कैसे सेट करेंगे। अभी आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन में मेरा जो task bar है ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन में है। अगर आप इसको यहाँ vertical position में सेट करना चाहते हैं तो उसको कैसे करेंगे। सिर्फ vertical position नहीं, आप यहाँ पे ऊपर भी अगर अपने task bar को सेट करना चाहते हैं तो उसको कैसे करेंगे। video शुरू करूं उससे पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर ये video आपको अच्छा लगे तो आप इसको लाइक शेयर तो करना ही करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही नए नए टॉपिक पे नए नए वीडियोस लेके आता रहता हूं। तो आइए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों अपने task bar को vertical position में सेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने task bar पे यहाँ राइट माउस क्लिक करना है। यहीं पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा लॉक the task bar, ये पहले से टिक होगा, एक बार इस पे आपको क्लिक करना है और इसको अनटिक कर देना है। वापस मैं क्लिक करता हूं, देखिए अनटिक हो गया है। अनटिक होने के बाद से आपको अपने task bar पे अपने माउस को प्रेस करके रखना है और यहाँ vertical position में लाके छोड़ देना है। देखिए यहाँ vertical position में चला गया। अगर आप इसको ऊपर यहाँ पे सेट करना चाहते हैं तो ऐसे ही पकड़ के ले जाना है इसको और ऊपर छोड़ देना है। वापस लाना है, फिर से इसको पकड़िए और उसके बाद से यहाँ से आपको कोई भी अपना एप्लीकेशन ओपन करना है, यहीं से मिनिमाइज कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। उसके बाद से अगर आपको अपने task bar को इसको लॉक कर देना परमानेंट, अगर ऐसे ही आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो फिर से आपको यहाँ राइट माउस क्लिक करना है और अपने task bar को लॉक कर देना है। वापस आपको अगर हॉरिजॉन्टल पे लाना है तो दोबारा से इसको अनलॉक करना है और इसको पकड़ के यहाँ पे खींच देना है। तो ऐसे बहुत ही आसानी से आप अपने task bar को vertical position में सेट कर सकते हैं। दोस्तों आपको video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। अगर video आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी मैं कोई नया video आपके लिए अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए।